नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि डिस्टिक में कोट कितने प्रकार की होती है और कौन से कोट में कौन से केस की सुनवाई की जाती है मलब कि किस प्रकार के कोट में किस प्रकार के केस की सुनवाई की जाती है क्योंकि एक लड़के ने कमेंट किया था तो मैं उसका सलूसन कमेंट में उनको न बता करके उसकी वीडियो बना रहा हूं कि जिन लोगों को न मालूम हो सब को मालूम हो जाए कि डिस्टिक में कोट कि होती है तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल में मेरे नए हैं तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरे वीडियो का पहले नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सकेगे और अगर आप लोगों को लीगल एडवाइस की किसी प्रकार के हो सकता पारती है तो मेरे वीडियो के कमेंड बाक्स में कमेंड करिएगा अगर छोटा मायटर है तो मैं कमेंड में ही बता दूंगा अगर बड़ा मायटर है तो मैं उसके लिए वीडियो को पाइकेश बना करके दूंगा तो दोस्तों चलिए वीडियो के ओर चलते हैं और मैं आप लोगों को बताता हूं कि डिस्टिक में कोट कितने प्रकार के होते हैं बिल्कुल सबल सब्दों में आसान सब्दों में आप लोग समझ लेंगे बिल तो दोस्तो कोड दिस्टिक में तीन प्रकार के होते हैं कौन कौन से होते हैं चलिए देखें डिटेल नमबर एक फोजदारी इसे क्रिमिनल कोड भी कहते हैं इसमें क्रिमिनल मामलों की सुनुआई होती है जिसका मतलब दंड से है मतलब कि जब कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से लडाई जगडा मार पीट चोरी डकाईती अपहराण करता है तो इस प्रकार के मामलों की सुनुआई क्रिमिनल कोट में होती है मतलब कि फौजदारी कोट में होती है अब चलते हैं नमबर दो नमबर दो में आता है दोस्तो दिवानी अदालते इसमें अपराधिक मामलों को छोड़ कर लगभग सभी मामलों की चल अचल संपत्ति से संबंधित मामलों की सुनुआई होती है दोस्तो भूमी संबंधित चल अचल संबंधित मामलों की सुनुआई इसमें होती है और नमबर तीन है भू राजा सुनेयाले लैंड रिविन्यू कोट भू राजा सुनेयाले में भूमि सम्बंदित मामलों की सुनवाई होती है तो दोस्तों ये दिश्टिक में तीन प्रकार के कोटे होती हैं जिसमें अलग-अलग प्रकार के केस अलग-अलग प्रकार ढंक से सुनवाई की जाती है अगर मार पीट कर लिए हैं तो उसके लिए क्रिमिनल कोट में जाएंगे अगर अच्छी लगी हो तो सेर कर दीजिएगा धन्यवाद